हेलो प्यारे बच्चों, तो कैसे हो यार आप लोग। आज हम एक ऐसे question of the day को लेकर आए हैं जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग किस एस्पेक्ट में? इंटरेस्टिंग इस एस्पेक्ट में कि इस टॉपिक पर कहूं या इस क्वेश्चन पर मैं कहूं या इस चैप्टर पर मैं कहूं तो इन क्वेश्चंस को बहुत बार पूछा गया। मतलब अगर मैं nsep में देखूं तो nsep में ये कॉन्टिन्यूअसली पूछे जाते रहने वाला क्वेश्चन है। अभी अगर बात कहें तो इस साल ये INPHO में भी आया है। तो ये जो स्पेसिफिक क्वेश्चन है ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसका एक्चुअली में बहुत इंपॉर्टेंस है। मतलब अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये क्वेश्चन जिस चैप्टर पर बेस्ड है उसका नाम है fluid mechanics. Fluids question generally NSEP में बहुत बार पूछा जाए। अगर आप nsep का PYQs उठाकर देखें, उसकी एनालिसिस उठाकर देखें तो आप पाएंगे कि फ्लूइड के बहुत सारे क्वेश्चंस nsep में पूछे जाते रहे। nsep इस बार तो इवन INPHO में भी फ्लूइड का एक क्वेश्चन आया है टर्मिनल वेलोसिटी पर बेस्ड। अगर आपको ये वर्ड सुना हो टर्मिनल वेलोसिटी, तो आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो भी इसी टॉपिक पर बेस्ड है। आज का हमारा क्वेश्चन क्या है? आज का हमारा क्वेश्चन है कि हमारे पास हैंग हो गया, थिंक हैंग हो गया है, डिस्कार्ड। चलिए तो देखते हैं आज का जो हमारा क्वेश्चन है क्या हुआ इसके। चलिए तो आज का जो हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं वो जो क्वेश्चन है वो है कि हमारे पास एक लिक्विड है, बहुत बहुत ही हाइट पर, मतलब बहुत ही डेप्थ का हमारे पास लिक्विड है। लिक्विड की डेप्थ बहुत ज्यादा हाई है। इसके अंदर हमारे पास एक बॉडी है, उस बॉडी का रेडियस are है, उस बॉडी की डेंसिटी रो बी है। इस रो बी डेंसिटी आर रेडियस की स्फेरिकल बॉडी को हमने पानी के अंदर रेस्ट से रिलीज कर दिया, जहां पानी की डेंसिटी है रो एल। ये जो वाटर है, ये जो लिक्विड है, ये जो फ्लूइड है, ये फ्लूइड विस्कस फ्लूइड है और इसकी कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ईटा है। हमसे पूछा गया है find the velocity of the ball या velocity of the body as a function of time if rho b is greater than rho L. Body जो है वो लिक्विड से भारी है, that is rho b is greater than rho L. तो बताइए find velocity of the body as a function of time. और अगर मैं इस क्वेश्चन की बात कहूं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। nsep में भी ये बार-बार पूछा जा रहा है और INPHO में भी ये पूछा गया है।
तो इस क्वेश्चन की हम चेक करते हैं इंपॉर्टेंस। तो इसमें हमसे क्या पूछा गया, find the velocity of the body as a function of time. मतलब अगर मैं इसे रेस्ट से छोड़ दूं तो इसकी वेलोसिटी टाइम के साथ कैसे वेरी करेगी, हमें ये बताना है। तो एक मिनट आप सोचें या लिखें, इसके बारे में आपको बताता हूं। इसमें करना क्या है वो बताना है। तो बॉडी की डेंसिटी हमें भारी दी गई है, तो बॉडी को जब मैं रेस्ट से रिलीज करूंगा तो आप क्या पाएंगे, आप ये पाएंगे कि इनिशियली इसकी वेलोसिटी बढ़ेगी, क्योंकि जब ये नीचे गिरेगा अपने वेट की वजह से तो इसकी वेलोसिटी कंटिन्यूअसली बढ़ेगी। अब जैसे ही वेलोसिटी आनी स्टार्ट होगी, जैसे इसके पास थोड़ी सी वेलोसिटी आएगी, एक और घटना घटेगी, वो ये कि इस पर एक विस्कस फोर्स लगना शुरू हो जाएगा। अपने वेट की वजह से तो ये नीचे जाएगा ही जाएगा, इस पर एक बॉयंट फोर्स लगेगा ही लगेगा, लेकिन इस पर एक और फोर्स लगना शुरू हो जाएगा जिस फोर्स का नाम है विस्कस फोर्स। अब इस विस्कस फोर्स के साथ दिक्कत क्या है? इस विस्कस फोर्स के साथ दिक्कत यह है कि यह विस्कस फोर्स वेरिएबल होगा। ये वेरिएबल क्यों होगा? क्योंकि ये वेलोसिटी पर डिपेंड करता है, और क्योंकि वेलोसिटी लगातार बढ़ेगी तो विस्कस फोर्स भी लगातार बढ़ेगा। और अगर विस्कस फोर्स बढ़ेगा यानी चेंज होगा, फोर्स चेंज होगा, तो फोर्स चेंज बॉडी पर फोर्स चेंज होगा तो बॉडी की एक्सेलरेशन चेंज होगी, और बॉडी की अगर एक्सेलरेशन चेंज होगी तो वेलोसिटी हम डायरेक्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगा के फाइंड नहीं कर सकते। वेरिएबल एक्सेलरेशन के केस में हमें इंटीग्रेट करना पड़ता है, वेलोसिटी को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, वेलोसिटी निकालने के लिए इंटीग्रेशन का खेल खेलना पड़ेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने बॉडी पर नेट फोर्स लिखा, तो क्योंकि इस पर यह अभी भी नीचे गिरेगी तो एमजी का फोर्स ज्यादा होगा, तो इस पर मैं नेट फोर्स अभी भी बोल सकता हूं, net force is mg minus buoyant force minus viscous force. mg mass एक कांस्टेंट वैल्यू है तो mg एक कांस्टेंट फोर्स है, बॉयंट फोर्स भी कांस्टेंट लगेगा क्योंकि ये वॉल्यूम समझ पूरा का पूरा एज it is है, तो वॉल्यूम समझ सेम होने की वजह से बॉयंट फोर्स भी कांस्टेंट है, बस वेरिएबल है विस्कस फोर्स। अगर मैं नेट फोर्स को थोड़ा सिंप्लीफाई करूं तो लिखा हुआ है mg minus buoyant force minus of six pi eta RV. ये होता है बॉडी पर लगने वाला विस्कस फोर्स, इसको स्टोक्स लॉ कहते हैं, Stokes law. I hope Stokes law सबको पता होगा, स्टोक्स लॉ के बारे में सब जानते होंगे, पढ़ा होगा। स्टोक्स लॉ कहता है कि किसी बॉडी पर विस्कस फोर्स होगा six pi eta R into V, where r is radius, v is velocity and eta is coefficient of viscosity। और ये फोर्स वेलोसिटी के अपोजिट लगता है, तो ये विस्कस हमारा नेट फोर्स हो गया। नेट फोर्स बराबर होता है मास इंटू एक्सेलरेशन के। नेट फोर्स किसके बराबर होता है? मास इंटू एक्सेलरेशन के। यहां से हमें एक्सेलरेशन की वैल्यू मिल जाएगी mg minus buoyant force minus six pi eta rv divided by m।
ठीक है भाई, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी mg minus F B by M minus six pi eta R V by M. अलग अलग कर लिया। अच्छा एक काम करता हूं, इस वैल्यू को एक बारी के लिए मैं k मान लेता हूं, क्योंकि ये वैल्यू कांस्टेंट है, तो ये वैल्यू एक बारी के लिए आप k मान सकते हो, क्योंकि बाद में जाकर ये बार बार यूज करोगे तो बहुत गंदा बनेगा। तो एक काम करता हूं, यहां लिख लेता हूं कि मैंने k को क्या माना हुआ है, mg minus buoyant force by m। हम चाहे तो इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, लेकिन बाद में सिंप्लीफाई करेंगे, इसको लास्ट में लेकर सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक। या एक काम करते हैं, यहीं सिंप्लीफाई कर लेते हैं। K की वैल्यू को मैंने मान लिया mg minus buoyant force by m, ये k मानूंगा, ठीक है। पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, लेकिन m क्या लिखते हैं, density of body into volume, volume is, या एक काम करो वॉल्यूम ही लिख लो, वॉल्यूम लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वॉल्यूम कटने वाला है बाद में, तो इसको वॉल्यूम ही पड़े रहने दीजिए। तो density into volume into g minus, ये भी वॉल्यूम है भाई, ठीक है, माइनस बॉयंट फोर्स की बात करें तो बॉयंट फोर्स होता है rho liquid into volume into g upon mass को फिर से लिखेंगे density into volume, that is density of body into volume, volume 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 cancel हो जाएगा, तो K is nothing but rho body minus rho liquid upon rho body into g. ये K की वैल्यू निकल कर आएगी। तो मैं काम करता हूं, अभी के लिए इसको K मान लेता हूं, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, K minus six pi eta R V divided by M. I hope सबको पता लग गया होगा मैंने इसको K क्यों माना, ताकि ये कैलकुलेशन बार बार गंदी ना देखने को मिले, इसलिए K मान लिया, ठीक। चलिए एक्सेलरेशन में velocity as a function of time चाहिए, तो हमने इसको dv by dt लिखा। dv by dt लिखेंगे क्योंकि हमें एक्सेलरेशन नहीं चाहिए, हमें velocity as a function of time चाहिए, तो ए को dv by dt लिखा, dt को ऊपर बाकी मसाले को नीचे, तो इक्वेशन बन गई हमारे पास dt is equal to dv upon k minus six pi eta rv by m। दोनों तरफ इंटीग्रेशन का साइन लगाया, जब t zero था तो v zero, I hope integration सबको आता होगा, t पर वेलोसिटी v है, इंटीग्रेशन की नॉलेज सबको होनी चाहिए। dt का इंटीग्रेशन t आ गया, जीरो से t is equal to, इसको इंटीग्रेशन कहते हैं भैया, है ना, इज इक्वल टू इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा ln k minus six pi eta r v by m, और जो v का कोफिशिएंट है, v का कोफिशिएंट कौन है, six pi eta n r by m, इससे डिवाइड मारना पड़ेगा, तो one upon minus six pi eta r d v divide, not v, r divided by m, minus six pi eta r divided by m, m ऊपर चला जाएगा भाई, इसमें लिमिट रखेंगे जीरो से v, ठीक। यहां से आई वैल्यू आ गई t is equal to minus m upon six pi eta r, अंदर आएगा एल एन, पहले v रखेंगे तो k minus six pi eta r v by m, और जब जीरो रखेंगे तो एल एन के बनेगा डिवाइडेड बाय k।
ये इंटीग्रेशन की लिमिट्स है भाई, ठीक। इसको इस साइड ले जाओ तो इस साइड इक्वेशन बन गई minus six pi eta R T divided by M minus six pi eta R T divided by M is equal to, इस साइड बन गया एल एन, एल एन के अंदर देखो क्या बन रहा है, के बाय के वन, तो one minus six pi eta R V divided by M into K, ये मेरे पास वैल्यू निकल कर आ रही है। लेकिन हमें क्योंकि velocity as a function of time चाहिए तो ई की पावर में ले जाइए। अगर ये एंटी लॉग ले लें तो ये बन गया one minus six pi eta R V divided by M into K is equal to E की power minus six pi eta R T divided by M. इसको इधर ले आओ, उसको उधर ले जाओ, तो इक्वेशन बन गई six pi eta N R V divided by M into K, mass into K is equal to one minus E की power minus six pi eta R T divided by M. यहां से हमें velocity as a function of time मिल गया। Velocity as a function of time is M K upon six pi eta R V into one minus E की power minus six pi eta R T upon M. बस अब इस फॉर्मूले में हमें सारी वैल्यूज रखनी है। मैं वापस से फॉर्मूला लिख रहा हूं, M K six pi eta R V, तो वेलोसिटी की वैल्यू आ रही है M K upon six pi eta R, M K, अच्छा वी कहां से आ गया नीचे, M K upon six pi eta R ही आएगा, वी तो लेफ्ट साइड रहेगा तो वी नहीं आएगा। M K upon six pi eta R one minus E की पावर वन माइनस ई की power minus six pi eta R T divided by M. बस इसमें अब सारी वैल्यू रख देता हूं, के की वैल्यू, मास की वैल्यू, सारी वैल्यूज रख देते हैं। तो v की वैल्यू, मास को लिखेंगे density of body into volume, volume को लिख दीजिएगा four by three pi R cube. ये मैंने m की वैल्यू रखी, ध्यान रखिएगा। K की वैल्यू मेरे पास है rho B minus rho L by rho B into G, ये मैंने k की वैल्यू रख दी upon six pi eta R bracket, ये सारी वैल्यू देख करके रख दी, m की वैल्यू रख दी, k की वैल्यू रख दी, six pi eta R denominator में रख दिया, वन माइनस ई की पावर माइनस, न्यूमरेटर में भी वैल्यू रखनी पड़ेगी six pi eta R T, not numerator, exponent में m, m की वैल्यू लिखोगे density of body into volume four by three pi R cube. बस अब इसी को सिंप्लीफाई करना है, जो कट रहा है उसको कट करना है। रो बी से रो बी कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, फोर का टू कैंसिल हो जाएगा, सिक्स का थ्री कैंसिल हो जाएगा, आर क्यूब से आर कैंसिल होकर के आर स्क्वायर बना देगा। इसको अगर मैं v को दोबारा लिखूं तो क्या क्या बच गया, two R square, rho B minus rho L G, तो हमारे पास बन गया two R square rho B minus rho L G upon denominator में क्या बच गया, three three nine nine eta.
ब्रैकेट में वन माइनस ई की पावर माइनस, इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, आर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये आर स्क्वायर बन गया। इसके बाद फोर का टू कैंसिल हो जाएगा, टू थ्री, तो हमारे पास बन गया nine eta T upon E की power minus nine eta T upon two rho B R square. Check कर लीजिएगा, यही बनेगा। तो हमारे पास velocity as a function of time आ गया two by nine R square G by eta mod of rho B minus rho L into one minus E की power minus nine eta T upon two rho B R square. ये हमारे पास आ गई velocity as a function of time. इस पे सीधा सीधा क्वेश्चन आया हुआ है I N P H O, N S E P और भी बहुत सारे physics olympiads में। तो ये क्वेश्चन हमें डायरेक्ट याद रखना है। <coughs> यहां पर मैंने जानबूझ के मॉड लगाया है, जानबूझ के मॉड इसलिए लगाया है क्योंकि मैंने बॉडी की डेंसिटी को ज्यादा माना है। कुछ क्वेश्चंस में ऐसा भी हो सकता है कि पानी की डेंसिटी बॉडी की डेंसिटी से ज्यादा हो, मतलब बॉडी हल्की हो। हल्की बॉडी को क्वेश्चन कैसे पूछेगा, पानी में, मतलब ऐसा मान लो हजार किलोमीटर नीचे ले जाके छोड़ दिया, जब उसे हजार किलोमीटर नीचे ले जाके छोड़ेंगे तो ऊपर आते, ऊपर आएगी वो क्योंकि हल्की है। जब वो ऊपर आने लगेगी तो उसकी टर्मिनल वेलोसिटी अब ऊपर की तरफ होगी, मतलब ये बॉडी तो नीचे गिर रही है, इस बॉडी की वेलोसिटी नीचे है क्योंकि ये भारी है, उस बॉडी की वेलोसिटी ऊपर होगी क्योंकि वो हल्की होगी। तो उस केस में डिफरेंस में रो बी माइनस रो एल नहीं आएगा, रो एल माइनस रो बी आ जाएगा, बाकी सारी कैलकुलेशन सेम रहेगी, बस यहां पर रो बी माइनस रो एल की जगह रो एल माइनस रो बी आ जाएगा। इसलिए मैंने जानबूझ के यहां मॉड लगा दिया ताकि हमारे लिए दोनों आंसर एक साथ आ जाएं। तो two by nine R square G by eta rho B minus rho L one minus E की power minus nine eta T upon two rho B R square, ये मेरे पास velocity as a function of time निकल कर आया। इसी से ही एक और वेलोसिटी निकल कर आएगी, टर्मिनल वेलोसिटी। टर्मिनल वेलोसिटी बोल दो, स्टेडी स्टेट वेलोसिटी बोल दो, या कांस्टेंट वेलोसिटी बोल दो। What is the constant velocity achieved? तो तीनों में से जो मर्जी वेलोसिटी बोल दी है, तीनों ही वेलोसिटी अचीव होती है जब टाइम बहुत ज्यादा हो, टाइम इंफिनिटी हो। जब टाइम को इंफिनिटी रखेंगे ये टर्म जीरो हो जाएगा, ये टर्म जीरो होने का मतलब वन बनेगा, वन इसमें मल्टीप्लाई हो तो यही हमारी टर्मिनल वेलोसिटी आ जाती है। तो टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला भी हमें डायरेक्ट याद रखना है, two by nine R square G by eta rho B minus rho L. जैसे मैंने रट रखा है आपको भी ये वैल्यू रटनी है भाई। तो ये हमारे पास टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला आ जाता है, जिस पर अगर कोई क्वेश्चन आया तो डायरेक्ट टर्मिनल वेलोसिटी पूछ सकता है या फिर डेरिवेशन पूछ लेगा I N P H O के लेवल पर। तो this is the question of the day. I hope आज का क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा। काफी हमारी फिजिक्स भी इन्वॉल्व हुई, काफी हमारी मैथ्स भी इन्वॉल्व हुई। अच्छा, इसका लाइव एग्जांपल तो मैं आपको देना ही भूल गया। इसका लाइव एग्जांपल है रेन ड्रॉप्स।
एक्चुअली में यही जो वेलोसिटी है, इसी वेलोसिटी से रेन ड्रॉप्स हमारे सर पर गिरती हैं। देखो, अगर तुम रेन ड्रॉप को किसी पर्टिकुलर हाइट से गिरता हुआ मान लो, लेट्स से 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 1 किलोमीटर बहुत कम होता है वैसे तो, तो 1 किलोमीटर से भी अगर मैं मान लूं तो जब रेन ड्रॉप हमारे सर पर गिरेगी उसकी स्पीड बुलेट की स्पीड के बराबर हो जाएगी। अगर आपने नॉर्मल, नॉर्मल काइनेमेटिक्स मान लिया, नॉर्मल काइनेमेटिक्स मतलब आपने एक बॉल को ग्रेविटी में गिरा दिया, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन से गिरा दिया, तो उसकी स्पीड बुलेट ट्रेन की स्पीड जितनी हो जाएगी। तो वो जब हमारे सर पर गिरेगी हमारा सर ही खुल जाएगा। रेन ड्रॉप अगर हमारे सर पर गिरे तो सर, सर खोल सकती है, लेकिन यही विस्कोसिटी इसी एटमॉस्फेयर की वजह से हम बचे हुए हैं, क्योंकि रेन ड्रॉप जब हवा में गिरती है तो उसकी वेलोसिटी विद टाइम जाकर कांस्टेंट हो जाती है। वो लगातार बढ़ने के बजाय, लगातार बढ़ने के बजाय एक पॉइंट पर आकर कांस्टेंट हो जाती है, जिस वजह से वो हमारे सर पर कांस्टेंट वेलोसिटी से गिरती है। अगर उस पर ग्रेविटी लगातार लगती तो उसकी स्पीड बहुत ज्यादा हो जाती, वो बुलेट की तरह काम करती। तो रेन ड्रॉप्स जो हमारे सर पर गिरती हैं वो इसी कांस्टेंट वेलोसिटी, इसी टर्मिनल वेलोसिटी की वजह से गिरती है, वीटी। वरना आज हमारे सर में छेद होते भैया, है ना, हम खोखले हो चुके अंदर से, हो चुके अंदर से। तो ये हमारा आज का question of the day है। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने को मिले होंगे, बहुत सारी मैथ्स आपकी क्लियर हुई होगी। तो ऐसे ही और क्वेश्चन लेकर मैं आता रहूंगा। तो मिलते हैं बच्चों अगले किसी और क्वेश्चन के साथ, बहुत प्यारे और बहुत अच्छे क्वेश्चंस के साथ मैं लगातार आता रहूंगा। Let's crack it and thank you so much, bye bye.